So hello friends and welcome to very important video. So friends, आज की वीडियो में हम लोग टेंथ अप्रैल मंडे के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी का डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। वो कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ पे आपने कॉल एंड पुट की पोजीशन बनानी चाहिए, सभी लेवल्स को हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। न्यू वीक आने वाला है, मार्केट अगर आप जाके देखेंगे तो बढ़िया बॉटम से एक बहुत बढ़िया सपोर्ट लिया और मार्केट ने एक अच्छा खासा रिवर्सल दिखाया है। तो आने वाला ट्रेडिंग सेशन और आने वाला वीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सभी लेवल्स को मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। अगर आप डिटेल में स्टेप वाइज, मतलब क्या बोलते हैं, लेवल वाइज ट्रेडिंग करते हैं तो आपको ट्रेडिंग में बहुत बढ़िया फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले काम कीजिएगा आप, काम आपको नहीं करना है कि वीडियो को लाइक कर देना है। हम लोग का एम रहेगा एटलीस्ट फाइव हंड्रेड लाइक। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की। तो अगर आप निफ्टी फिफ्टी को देखेंगे तो market open equal to high, gap down होता है पहली चीज़ तो। उसके बाद एक रेंज बनाई, मार्केट रेंज बना के नीचे नहीं जा रहा है, ठीक है, गैप डाउन होने के बाद। और अगर आप ओवरऑल ट्रेंड देखेंगे, जैसे मैंने बताया कि मार्केट ने ओवरऑल एक बढ़िया रिवर्सल लिया है सपोर्ट से डेली टाइम फ्रेम में। जैसे ही मार्केट ने ब्रेकआउट किया, एक बढ़िया रैली अपसाइड में देखने को मिली, एक छोटा सा स्विंग लो आपका स्टॉप लॉस निकल के आता है, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने एक बढ़िया रैली दिखाई, छोटा सा करेक्शन देखने को मिला। उसके बाद क्लोजिंग कहीं ना कहीं हाई के पास देखने को मिलती है, जो कि इंडिकेट करता है कि मार्केट में अभी भी बायर्स बहुत बढ़िया तरीके से हावी हैं। ओवरऑल एनालिसिस अगर ट्रेंड का देखा जाए, बिकॉज आपको ओवरऑल ट्रेंड पता होना बहुत ज़रूरी है। पहले हम लोग डाउन ट्रेंड में थे, नाउ यू कैन से कि हम लोग अप ट्रेंड में आ चुके हैं। क्यों ऐसा मैं बोलता हूँ, देखिए मार्केट नीचे गिरा, पॉज लिया, अब देखिए एक बढ़िया ब्रेकआउट किया अप साइड में। तो डेली का ट्रेंड जो है वो डेफिनेटली अप साइड का बना हुआ है, ठीक। अब मैं अगर आपको प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन की बात करूँ तो मैंने बोला था 17,570 के लेवल को क्रॉस करेगा, आपने इमीडिएटली कॉल की पोजीशन बनानी है। और देखिए दोस्तों, अगर आप लेवल के साथ ट्रेड करते हैं तो कितना फ़ायदा होता है ये आपको खुद पता चलेगा। ये देखिए 17,570 का लेवल निकल के आता है आपका यहाँ पे, ये आप क्रॉस करते स्विंग लो, आप 20-25 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखो, मोमेंटम कैंडल में ही आपका दोनों टारगेट आराम से अचीव हुआ है। अगर मैं आपको ग्लोबल मार्केट से एक बार रिफ्रेश करके चेक कराऊँ तो अगर आप देखेंगे तो सभी मार्केट पॉजिटिव सेंटीमेंट में है, हमारा मार्केट भी पॉजिटिव सेंटीमेंट में है, तो कल भी आपको बढ़िया रैली अपसाइड में डेफिनेटली देखने को मिल सकती है। अब चलिए मैं आपको आ, क्या बोलते हैं लेवल्स बता देता हूँ मंडे के लिए जो हमें ट्रेड करना है। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल तो निकल के आएगा आज का हाई, ठीक है, मतलब प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन का हाई 17,625। जैसे ही क्रॉस क्रॉस करेगा आपने इमीडिएटली कॉल की पोजीशन बनानी है और दो टारगेट्स आपके निकल के आते हैं। आपने एंट्री जैसे ही हाई क्रॉस करेगा आपने एंट्री लेनी है, केवल 15 से 16 पॉइंट नीचे आपका स्टॉप लॉस होगा। पहले में रिस्क रिवार्ड हो गया लगभग वन इस टू टू, जो कि टारगेट निकल के आता है 17,670 के पास। सेकंड में लगभग निकल के आता है आपका वन इस टू फोर का टारगेट होगा 17,700 का एग्जैक्ट साइकोलॉजिकल लेवल। हमेशा स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना है। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, अगर आपको one is to two, one is to two point five, one is to one point five मिलता है तो डेफिनेटली आपने मैक्सिमम क्वान्टिटी बुक करनी है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है, देन आप डेफिनेटली बड़े प्रॉफिट्स के लिए जा सकते हो। सो ये तो हो गया गाइस अप साइड का ट्रेंड, कॉल साइड का। अब पुट साइड की बात कर सकते हैं क्या? तो डेफिनेटली पुट साइड की बात करेंगे इस रेंज के नीचे। कौन सी रेंज है बॉस? इस रेक्टेंगुलर रेंज के नीचे आपने पुट साइड की बात करनी है। ये लेवल निकल के आता है आपका 17,600 का एक साइकोलॉजिकल लेवल है। एडिशनल 10 पॉइंट का बफर रखेंगे, 590 हम लोग का एंट्री पॉइंट होगा और दो टारगेट्स निकल के आते हैं। पहला टारगेट निकल के आता है immediate support around 17,550, second target निकल के आता है एक्सट्रीम सपोर्ट 17,510 के पास, 510 से 15 के पास। अगर मैं रिस्क रिवॉर्ड कैलकुलेट करूंगा, यहाँ पे मैंने एंट्री ली है, केवल 16-17 पॉइंट ऊपर मेरा स्टॉप लॉस है। पहले में रिस्क रिवॉर्ड हो गया लगभग one is to two, second में हो गया लगभग आपका वन इस टू फोर का, जो कि बहुत आसानी से पॉसिबल है। आप हमेशा क्या कीजिए, पहला टारगेट जैसे ही अचीव होगा मैक्सिमम क्वांटिटी बुक कीजिए, स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट ले आइए, देन आप रिमेनिंग क्वांटिटी का ट्रेल करके प्रॉफिट सेकेंड टारगेट के लिए जा सकते हैं। ठीक, सो ये हो गया हम लोग का ओवरऑल निफ्टी निफ्टी 50 का एनालिसिस। अगर आप हमारे गोल्ड ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मैंने बहुत सारे ट्रेड्स मैं देता रहता हूँ। अगर मैं आपको दिखाऊँ तो हम लोगों ने जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक ट्रेड दिया है, अगर आप देखेंगे ये बहुत बढ़िया ट्रेड था, बहुत बढ़िया। बैंक निफ्टी की मैंने पुट दी थी 141 से 143 के बीच में, केवल 12% का एसएल था। 141 से उसने हाई पता है कितना बनाया है, 222 का, लगभग लगभग 40, 60 और 20, 20, 80 पॉइंट आपको रैली देखने को मिली, लगभग 50% से ऊपर का टारगेट देखने को मिला है। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें फ्री में है गाइस, डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे और भी ट्रेड देता रहता हूँ। देखिए 9 रुपये की कॉल दी, वो गई लगभग 15 रुपये, लगभग आपको 50% का रिटर्न देखने को मिला। तो ये अकाउंट ओपन करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और साथ में ये भी कोर्स आपको फ्री में मिल जाएगा, zero to hero option trading course. तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग बात कर लेते हैं निफ्टी बैंक की। निफ्टी बैंक में क्या हुआ, ओवरऑल क्या मूवमेंट देखने को मिली। सो अगर आप निफ्टी बैंक को ध्यान से देखोगे तो same to same bank Nifty जैसी मूवमेंट देखने को मिलती है। मार्केट गैप डाउन होता है, छोटा सा पॉज लिया, यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सपोर्ट था, मार्केट देखिए नीचे नहीं जा पा रहा है, मतलब ऊपर जाएगा। यहाँ पे ब्रेकआउट किया, आरबीआई की पॉलिसी भी थी, मॉनेटरी पॉलिसी, और यहीं पे उसको कैटलिस्ट मिला एग्जैक्ट 10 बजे पे, और मार्केट देखिए कितना बढ़िया रैली अपसाइड का दिखाया है। सेकेंड हाफ में एक बढ़िया रिवर्सल देखने को मिला, मैंने यहाँ पे एक ट्रेड दिया था, देखिए कितना बढ़िया रैली देखने को मिला है। अगर आप ऐसी रैली कैप्चर करना चाहते हैं, अगर आप प्रॉफिट्स कैप्चर करना चाहते हैं, तो आप हमें लाइव मार्केट में डेली ज्वाइन कर सकते हैं from nine A M to exact three P M. आपको बहुत सारी लर्निंग देखने को मिलेगी। निफ्टी की सॉरी निफ्टी बैंक की क्लोजिंग हाई के कंपैरिजन में डेफिनेटली बहुत नीचे देखने को मिलती है, ओपनिंग के कंपैरिजन में डेफिनेटली ऊपर है, बट स्टिल मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा सा बैंक निफ्टी पैनिक सिचुएशन में है बिकॉज ऑफ स्टॉक्स। अगर आप बैंक निफ्टी के देखेंगे तो 41,030 के ऊपर प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में बोला था जैसे ही क्रॉस करेगा आपने कॉल की पोजीशन बनानी है। 41,030 का लेवल आपका निकल के आता है। आ, मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखिएगा।
पहले तो स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस मैंने बोला होगा, स्टॉप लॉस वैसे मैं बहुत कम बोलता हूँ, स्टॉप लॉस मैं आपको दिखाता हूँ। चालीस पॉइंट का मैंने स्टॉप लॉस बोला था, चालीस से पैंतालीस पॉइंट का। फोर्टी वन थाउजेंड थर्टी का लेवल आता है आपका यहाँ पे, चालीस पॉइंट पैंतालीस पॉइंट के पास आपका स्टॉप लॉस हुआ। देखिए आपका रिस्क रिवॉर्ड कितना गया है, वन इस टू फाइव का रिस्क रिवॉर्ड गया है। वन इस टू फाइव बहुत बढ़िया टारगेट होता है, ठीक। मैं हमेशा बोलता हूँ दोनों टारगेट अचीव हुए हैं, बट स्टिल पहला टारगेट आप यहाँ बुक करो, जो भी आपको फीलिंग आ रही है वन इस टू वन पे। सेकंड आप डेफिनेटली बड़े प्रॉफिट्स के लिए जा सकते थे। तो हम लोग का ओवरऑल जो दो टारगेट्स थे वो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के अकॉर्डिंग अचीव हुए हैं। एक चीज़ और आप ध्यान से देखेंगे, बैंक निफ्टी एक बहुत बढ़िया पैटर्न पे है, ठीक है। नीचे से ले आएंगे ना तो ये देखिए एक बहुत तगड़ा ट्रेंड लाइन बन के आ रही है और अप साइड से भी एक बहुत तगड़ी ट्रेंड लाइन बन के आ रही है। इसको बोलते हैं सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न। जिस साइड भी ब्रेकआउट करेगा बढ़िया रैली देखने को मिलेगी। एक तगड़ा सपोर्ट है। सो पहले मैं डाउन साइड की बात करूंगा, forty thousand nine fifty, nine fifty के नीचे आपने ट्रेड लेना है, पुट की पोजीशन बनानी है और दो टारगेट्स आपके निकल के आते हैं। पहला टारगेट ये वाला सपोर्ट और सेकेंड टारगेट हो गया ये वाला सपोर्ट के पास। मैं मार्क करके आपको लेवल बता देता हूँ। पहला हो गया forty thousand eight thirty, second हो गया forty thousand seven forty four. Risk reward calculate करेंगे, यहाँ पे मैंने एंट्री ली है, केवल मेरा चालीस पॉइंट ऊपर मेरा स्टॉप लॉस है। पहले में रिस्क रिवॉर्ड लगभग one is to two point eight five, second में हो गया लगभग वन इस टू फाइव, जो कि बहुत बढ़िया हुपिंग रिटर्न है। अगर आप दो ट्रेड भी लॉस करते हैं और अगर आपके दो ट्रेड भी प्रॉफिट में चले गए, फिफ्टी फिफ्टी पे भी हैं, तो आप बहुत बढ़िया प्रॉफिट में दोस्तों, बहुत बढ़िया प्रॉफिट में रहोगे, ठीक। तो ये तो हो गया पुट की बात। क्या हम लोग कॉल की बात कर सकते हैं? तो इस रेंज के ऊपर बात करेंगे, ध्यान से देखिए, इस रेंज के ऊपर ब्रेकआउट करें, आपने इमीडिएटली कॉल की पोजीशन बनानी है, स्टॉप लॉस होगा स्विंग लो, और दो टारगेट्स आपके निकल के आते हैं। पहला हो गया एक्सट्रीम हाई जो आज का बना हुआ है, मतलब प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन का, और एक टारगेट आपका निकल के आता है forty one thousand three eighty के पास। मैं लेवल मार्क करना चाहूँगा forty one thousand two seventy, forty one thousand three eighty के पास। आप कैलकुलेट कर लीजिए, क्लोजिंग ऑफ कैंडल के साथ आपने ट्रेड लेना है। यहाँ पे मान लीजिए कहीं आपका ट्रेड बनता है, एक छोटा सा आपका चालीस पैंतालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है। पहले में रिस्क रिवॉर्ड हो गया लगभग one is to three, second में हो गया लगभग आपका वन इस टू फाइव। जब भी पहला टारगेट अचीव हो, मैक्सिमम क्वांटिटी बुक कीजिए, स्टॉप लॉस को ट्रेल कीजिए, देना बड़े प्रॉफिट्स के लिए जा सकते हैं, ठीक है गाइस। इसके अलावा और दोस्तों अगर आप Trading सीखना चाहते हैं, आपको Trading में प्रॉब्लम आ रही है, तो डेफिनेटली आप हमारे कोर्स को एनरोल कर सकते, एनरोल कर सकते हैं। सिक्सटीन्थ April से न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है, तो आप हमें Whatsapp करके कोर्स की डिटेल ले सकते हैं। कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में कमेंट करके बताइए। कोई पोजीशन कैरी की है तो भी बताइए। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye.